अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. This is Hina Asif. I hope आप सब लोग बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। बहुत makeup सिखा दी मैट फिनिश आई शेडो लगाने के ऊपर। मैंने सोचा आप बिगनर्स के लिए ग्लिटर लगाने का eye makeup आप लोगों के साथ शेयर करूं, क्योंकि अगर आप लोग बिगनर्स हो तो डेफिनेटली आप लोगों को ग्लिटर लगाने में प्रॉब्लम होती होगी। प्रेस ग्लिटर किस तरीके से लगाए जाते हैं, चमके ग्लिटर्स की एप्लीकेशन किस तरीके से की जाती है और कौन सा प्रोफेशनल मेथड होता है जिसको लगाने के बाद हमारे ग्लिटर्स झड़ते नहीं है, क्रीज लाइन नहीं पड़ती। तो आज की वीडियो इसी के ऊपर है, एंड तक देखना, बिल्कुल स्किप नहीं करना है। सबसे पहले चैनल पे नहीं हो तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दो, वीडियो को भी के भी लाइक एंड शेयर कर दो। उसके बाद वीडियो को स्टार्ट करते हैं और सीखते हैं ब्यूटीफुल सा glitter eye makeup look. Makeup start करने से पहले कौन सा स्टेप हमें पहले लेना होता है, I hope आप लोग अगर मेरे चैनल पे पुराने हो तो आप लोग को ज़रूर समझ में आ गया होगा, और अगर आप लोग नहीं हो तो भाई मेरी वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखना है। पहले आईब्रोज़ को शेप देना है। ब्रो पॉमेड मैं यूज़ कर रही हूँ, आप लोग किसी भी प्रोडक्ट के साथ जैसे कि आई शेडो है ब्राउन कलर का उसके साथ फिल करो, स्पूली की मदद से ब्लेंड करो, कंसीलर के साथ आई बेस बनाओ, आईब्रोज़ को नीट करो और उसके बाद इस तरीके से सेट कर लो। जैसे कि मैं कर रही हूँ, मैं ब्रश के साथ कर रही हूँ, आपके पास है तो ठीक है, नहीं है तो ब्यूटी ब्लेंडर वेट करके उसके साथ सेट कर लो और उसके बाद इसको कॉम्पैक्ट या लूज़ पाउडर के साथ फिक्स कर लो। ये मेथड होता है eye makeup स्टार्ट करने से पहले का। एल ए गर्ल का आई शेडो पैलेट आज के makeup के अंदर मैं यूज़ कर रही हूँ। आप लोग के पास जो भी अवेलेबल है आई शेडो पैलेट उससे आप लोगों को आई शेड लेना है। मैट फिनिश उस शेड को एज ए ट्रांजिशन अप्लाई करना है। ब्लेंडिंग ब्रश मैंने यहाँ पे लिया है जोएवा का। आप लोग के पास भी एक अच्छा क्वालिटी का ब्लेंडिंग ब्रश होना चाहिए। ब्रशेस टूल्स आप लोग के बहुत अच्छे होने चाहिए। जब तक आपके टूल्स अच्छे नहीं होंगे आप कभी भी अच्छा काम नहीं कर सकते। सेम पैलेट से मैंने पीच कलर का शेड लिया है, जो मैंने डार्क ब्राउन या पर्पल टाइप का शेड था उसके एजिस को ब्लेंड करने के लिए। सिंपल सा makeup है, 5 मिनट के अंदर झटपट हो जाने वाला makeup है, कोई कट क्रीज नहीं है, कोई रॉकेट साइंस नहीं, सिंपल सा बस क्रीज लाइन बनाई, उसको ब्लेंड किया और सेम पैलेट से मैंने शिमर शेड लेके इसको आईलाइट के आईलिड के ऊपर हाईलाइट कर रही हूँ, आईलिड के ऊपर अप्लाई कर लिया। ये मैं आईलिड पे इसलिए अप्लाई कर रही हूँ, मैं चाहूँ तो मैं डायरेक्ट ग्लिटर भी लगा सकती थी, लेकिन वो जो है ना वो अनप्रोफेशनल तरीका हो जाता है। आईलिड के ऊपर कभी भी आप लोग को डायरेक्ट ग्लिटर की एप्लीकेशन नहीं करनी। जिस कलर का आपको ग्लिटर लगाना है उस कलर का पहले आई शेडो नीचे लगाओ, एक बेस बनाओ अच्छी सी, और फिर उसके बाद आप जब ग्लिटर की एप्लीकेशन करोगे ना तो वो ग्लिटर बहुत पॉपअप होते हैं। ठीक है, मैंने यहाँ पे शिमर शेड लगाया, आप लोग मैट शेड भी यूज़ कर सकते हो। ई कॉस्मेटिक्स का मैंने यहाँ पे पिंक ग्लिटर यूज़ किया है। नंबर आप लोग को स्क्रीन पे नज़र आ गया होगा। यहाँ पर मैं पहले सीलर लगा रही हूँ। सीलर लगाने के बाद आपको 30 सेकंड का स्टे देना है। 30 सेकंड का स्टे देने से ये होता है कि हमारा सीलर सेमी ड्राई हो जाता है। उसके बाद जब हम ग्लिटर लगाते हैं तो बहुत अच्छे से स्टक हो जाते हैं। मैंने यहाँ पे पहले ब्रश से लगाया, उसके बाद फिंगर के साथ इसको ग्लिटर को बहुत अच्छे से प्रेस कर लेना है। आप लोग भी लाजमी पहले ब्रश यूज़ करिए तो ब्रश के साथ लगाओ और उसके बाद फिंगर के साथ लाजमी अपने ग्लिटर को प्रेस कर लो।
इसके बाद एक सिंपल सा मैंने ब्रश लिया है और जो ग्लिटर मेरा डस्ट आउट हो गया था उसको मैंने अच्छे से डस्ट आउट कर लिया अपने इर्द गिर्द की जगह से, क्योंकि काम में फिनिशिंग आपकी होनी चाहिए। बिल्कुल साफ़ सुथरा काम करने की आदत डालोगी तो वैसे ही काम आगे जाके आपको आ, करना आएगा। हाइलाइटर लगा लिया है मैंने ब्रोबॉन पे और टेडक पे, कोई सा भी हाइलाइटर यूज़ कर लो, है ना। और यहाँ पर जो है जो मैंने डार्क पर्पल लगाया था ना लोअर लैश लाइन पे, पहले मैं वो लगा रही हूँ और उसके बाद जो मैंने पीच कलर लगाया था उसके साथ मैं इसकी ब्लेंडिंग कर दूंगी। अच्छा, लोअर लैश लाइन का makeup में मैं आप देखो मैं आज हाफ लगा रही हूँ, फुल लोअर लैश लाइन पे नहीं लगाऊंगी। हाफ पे मैं अपना आई शेडो लगाऊंगी और हाफ पे जो मैंने टेयर डक्ट के ऊपर हाईलाइटर लगाया है उस हाईलाइटर को ला के इसके साथ अटैच कर दूँगी। तो ये मैंने थोड़ा सा चेंज किया है, ये आप लोग भी चेंजिंग किया करो, makeup बहुत प्यारा लगता है। और यहाँ पे एन वाई एक्स की मैं न्यूड पेंसिल लगा रही हूँ अपने वाटर लाइन के अंदर, ये ऑप्शनल है, आप लोग को जो अच्छा लगे आप लोग लगा लो, ब्लैक वाइट न्यूड। मस्कारा तो लगाना ही है भर भर के, कोई सा भी मस्कारा हो किसी भी क्वालिटी का आप लोग को लगाना है। अच्छी प्रोडक्ट यूज़ किया करो, अच्छे रिजल्ट्स आएंगे। मैं यहाँ पे मैबलिन का यूज़ कर रही हूँ और अच्छे से कोट कर लिया है अपनी आई लैशेज़ को। आई लैशेज़ को कोट करने के बाद थोड़ा सा ड्राई होने दो, उसके बाद लैशेज़ को फिक्स कर दो। इससे हमारी आई लैशेज़ बहुत खूबसूरत लगती हैं। अच्छा, मुझे लाइनर लगाना नहीं था आज के makeup में, क्योंकि ग्लिटर के ऊपर ना लाइनर मैं नहीं लगाती, बहुत कम लगाती हूँ। लेकिन आई लैशेज़ लगाने के बाद मुझे नहीं लग रहा था कि कुछ फिनिशिंग सा लुक आया है, तो उसको फिनिश लुक देने के लिए मैंने आई लाइनर की एप्लीकेशन कर ली। ब्लश ऑन लगा लिया, हाईलाइटर लगा लिया है और यहाँ पर मेरा eye makeup हो गया फिनिश फाइनल। टन टन, कैसा लग रहा है, है ना प्यारा सा ब्यूटीफुल सा। इस लुक को आप ब्राइडल के ऊपर करो, बारात की ब्राइड हो जाए, वलीमे की ब्राइड बहुत खूबसूरत लगेगा। उनकी ड्रेस के अकॉर्डिंग आप लोग ग्लिटर यूज़ करो। और शिमर makeup, glitter makeup आजकल तो बहुत ज़्यादा इन है। अगर आप पार्लर रन कर रही हो या सोच रही हो कि आगे रन करना है तो भाई क्लाइंट बहुत मांगते हैं शिमर makeup, तो जल्दी से इसकी प्रैक्टिस करो, प्रैक्टिस करके इसको करने की कोशिश करो, सीखो और मुझे लाइक और कमेंट करो। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। टिल टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड बाय बाय।